तो Chemical Bonding में मैं आपको हाइब्रिडेशन पढ़ा रहा था और मैं आपको मना करता हूँ कि आप छोटा मेथड यूज ना किया करो। मैंने हाइब्रिडेशन निकालने का एक मेथड आपको बता दिया था, आठ से डिवाइड करने का, है ना, या दो से डिवाइड करने वाला, वो मेथड यूज नहीं किया करो। जब भी घर पे प्रैक्टिस कर रहे हो तो hybridization is equal to number of sigma bond plus number of lone pair, ये यूज किया करो। इससे आपको स्ट्रक्चर भी बनाने आएँगे धीरे धीरे, स्ट्रक्चर की प्रैक्टिस ही करनी पड़ेगी, ठीक है। हाँ, आज हम करते हैं VSEPR theory, V S E P R, V S E P R, valence shell electron pair repulsion theory, लिख लो, valence shell electron pair repulsion theory, repulsion theory, valence shell electron pair repulsion theory. देखो वेस्पर थ्योरी के according lone pair lone pair repulsion लिखते हो साथ साथ, lone pair lone pair repulsion, दो lone pair lone pair repulsion, अगर एक एटम पे दो लोन पेयर लोन पेयर पास हैं तो lone pair lone pair repulsion maximum होता है। इसके बाद होता है लोन पेयर बॉन्ड पेयर, है ना, lone pair bond pair repulsion, है ना, पहले lone pair lone pair, LP LP क्या है, लोन पेयर लोन पेयर। इसके बाद सबसे कम होता है बॉन्ड पेयर और बॉन्ड पेयर रिपल्शन, है ना, bond pair bond pair repulsion. यह है according to valence bond theory. Lone pair lone pair repulsion सबसे ज्यादा होगा, फिर बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर, जैसे ये है देखो H two O, lone pair lone pair repulsion, फिर लोन पेयर बॉन्ड पेयर, फिर बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर, है ना, bond pair bond pair repulsion सबसे कम, bond pair bond pair, lone pair और लोन पेयर लोन पेयर और बॉन्ड पेयर। देखो ये बॉन्ड पेयर मतलब इसमें भी इलेक्ट्रॉन है पर वो बॉन्ड में होते हैं तो रिपेल कम करते हैं, बॉन्डेड है तो लोन पेयर और बॉन्ड पेयर रिपल्शन कम होगा, lone pair lone pair repulsion सबसे ज्यादा होता है। नोट कर लिया। अब एक चीज ध्यान रखना, जैसे देखो ये क्वेश्चन आया था सी एल एफ थ्री, इसकी हाइब्रिडेशन बताओ जरा और फिर इसकी शेप बना के देखो। सी एल एफ थ्री इसकी हाइब्रिडेशन बताओ, फिर शेप बना के देखो।
टी शेप देखो ये होता है C L F F F lone pair lone pair, है ना। अब शेप ये होती है, एक्चुअल टी शेप होती है, और हाइब्रिडाइजेशन क्या होती है बेटा इसकी, एस पी थ्री डी, है ना। ज्योमेट्री तो होती है according to hybridisation T B P, T B P trigonal bipyramidal, पर इसकी एक्चुअल शेप क्या होती है, टी शेप होती है। लोन पेयर कहाँ पर होते हैं, ये इक्विटोरियल पोजीशन पर, है ना, ये इक्विटोरियल पोजीशन है, लोन पेयर प्रेजेंट होते हैं इक्विटोरियल पोजीशन पर। साथ साथ लिखो। अब ये शेप आप बोलोगे सर ये क्यों नहीं हुआ, क्योंकि इसमें तो लोन पेयर बॉन्ड पेयर क्या है, रिपल्शन मिनिमम है, lone pair lone pair repulsion 180 degree पर है, यहाँ तो 120 डिग्री पर है, है ना, यहाँ पर क्या है ये 120 डिग्री पर है, और यहाँ क्या है 180 डिग्री पर, तो शेप तो ये होनी चाहिए, और आप ये शेप बता रहे हो, तो ऐसा क्यों, क्या रीजन है? दुष्यंत कह रहा है bond pair bond pair repulsion, reason क्या है इसका? एक्चुअल शेप ये है भाई, ये होनी चाहिए ना, क्योंकि lone pair lone pair repulsion मैंने अभी बताया कि भाई सबसे ज्यादा होता है, तो यहाँ पर तो लोन पे लोन पे रिपल्शन ज्यादा होगा तो स्टेबिलिटी कम होगी। सर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से नहीं, लोन पेयर इक्विटोरियल पोजीशन पर होता है, क्योंकि चलो कई सारे बच्चों ने बिल्कुल सही बताया। देखो यहाँ पर no doubt lone pair lone pair repulsion तो कम हो गया 180 डिग्री है, लेकिन lone pair bond pair repulsion बढ़ गए, है ना, lone pair bond pair repulsion बढ़ गए। ऐसे देखो ये तीन एफ है, है ना, यहाँ एक लोन पेयर आ गया, देखो यहाँ लोन पेयर आ गया तो ये 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री, नीचे एक लोन पेयर आ गया तो वो भी 90 डिग्री पर आ गया, तो lone pair bond pair repulsion 90 degree angle पर 6 होने लगे, समझे ना, एक ऊपर तो ये 90 डिग्री 3, नीचे 90 डिग्री, तो lone pair bond pair repulsion बढ़ गया। अगर हमने lone pair lone pair repulsion को कम करना चाहा, लेकिन number of lone pair bond pair repulsion बढ़ गए, तो ओवरऑल रिपल्शन क्या होना चाहिए, मिनिमम, तभी स्टेबिलिटी मैक्सिमम होगी, है ना। अब यहाँ पर देखो lone pair lone pair repulsion 120 पर है, यहाँ कहोगे भी lone pair lone pair repulsion 180 पर है, दूर है तो रिपल्शन कम होगा। यहाँ पर lone pair lone pair repulsion 120 है, थोड़ा ज्यादा होना चाहिए, पर lone pair bond pair repulsion वाले जो ये एंगल है ये ना, ये कम है इसमें, यहाँ पर ज्यादा हो गए, तो lone pair bond pair repulsion second वाली शेप में बढ़ गया, इसलिए ये नहीं होगा, ध्यान रखोगे ना, ये होगा, एनसीईआरटी में भी दे रखा है। आगे समझ में? एक चीज ध्यान रखना, सेकंड पॉइंट इसका लिख लेना। देखो double bond double bond, double bond double bond में डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड, और डबल बॉन्ड रिपल्शन ज्यादा होगा डबल और सिंगल के कंपैरिजन में, और सिंगल सिंगल में कम होगा। लिख लो, डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड में रिपल्शन ज्यादा होगा, फिर डबल सिंगल में, पर इससे भी ज्यादा, इससे भी ज्यादा डबल और लोन पेयर में, डबल और LP lone pair, double bond और लोन पेयर, फिर डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड, फिर single bond single bond. Note करो जरा। देखो अगर मैं ये बना दूँ स्ट्रक्चर, ये दोनों हो सकते हैं, ये बना दिया मैंने स्ट्रक्चर SO2 का, और एक ये, ये है दोनों। अब ये मान लिया अल्फा है और ये बीटा है, आप बताओ अल्फा ज्यादा होगा या बीटा ज्यादा होगा? बॉन्ड एंगल कौन सा ज्यादा होगा, अल्फा या beta? Alpha greater than beta. देखो यहाँ पर ये डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड है ना बेटा यहाँ पर, और ये डबल बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड, इसको हमने कोऑर्डिनेट बना दिया। दोनों तो स्ट्रक्चर तो दोनों ही बन सकते हैं इसके, भाई ये भी बन सकता है लुईस के अकॉर्डिंग, ये भी बन सकता है, लेकिन ये बना के दे, दे दिया है ना थ्योरेटिकली। तो वेस्पर थ्योरी के अकॉर्डिंग डबल डबल में रिपल्सन थोड़ा ज्यादा होगा तो बॉन्ड एंगल बढ़ जाएगा, डबल और सिंगल में रिपल्सन कम होगा, बॉन्ड एंगल कम हो जाएगा। इसे नोट करो, जल्दी लिखो। डबल डबल में रिपल्सन ज्यादा होगा और डबल और सिंगल में रिपल्सन कम होता है, नोट करो। अभी काफी सारे एग्जाम्पल करेंगे और आ जाएगा समझ में। दोनों स्ट्रक्चर SO2 के हैं। SO2 ये वाला स्ट्रक्चर भी बना सकता है, ये वाले बना सकता है। क्यों? क्योंकि अपने ऑक्टेट को एक्सपेंड कर सकता है, डी ऑर्बिटल खाली होता है। क्लियर है? चलो देखो, सबसे पहले बॉन्ड एंगल देखने के लिए हैंड डालो बॉन्ड एंगल। बाकी वेस्पर थ्योरी के पाँच पोस्टुलेट हैं, वो एनसीईआरटी से करने हैं आपको। बॉन्ड एंगल, सबसे पहले बॉन्ड एंगल देखने के लिए हम देखेंगे hybridization state of central atom. लिखो जरा, hybridization state of, state of central atom. Bond angle पता करने के लिए सबसे पहले हम हाइब्रिडाइजेशन देखते हैं। वेस्पर थ्योरी के अंदर ही बॉन्ड एंगल निकालना, किसका ज्यादा होगा किसका कम होगा वो देखने वाले हैं हम लोग, है ना। तो बॉन्ड एंगल जब भी पूछा हो डिक्रीजिंग ऑर्डर या इंक्रीजिंग ऑर्डर किसी का, तो सबसे पहले हम लोग हाइब्रिडाइजेशन देखेंगे, ठीक है। कशिश ने पूछा है कि हमें कैसे पता चलेगा कि एक्सपेंड कर सकता है या हाइपोवैलेंट है, बताओ भाई। तो सबको पता है, सब बता रहे हैं, जिसमें डी ऑर्बिटल होगा वो एक्सपेंड कर सकता है, जिसमें नहीं होगा वो एक्सपेंड नहीं कर सकता। एवरीबॉडी नोस। ठीक है बेटा, बस बस ज्यादा मत लिखो। Hybridization state of central atom, सबसे पहले बॉन्ड एंगल देखने के लिए, जैसे देखो ये एग्जांपल है सी एच फोर और बी एफ थ्री और बी ई F two लो, बी एफ टू, ठीक है। इसमें आप हाइब्रिडाइजेशन बताओ और बॉन्ड एंगल बताओ जल्दी, हाइब्रिडाइजेशन और बॉन्ड एंगल करो आराम आराम से, हाइब्रिडाइजेशन और बॉन्ड एंगल। हम्म, देखो यहाँ पर sp3 hybridisation होगी, यहाँ पर sp2 hybridisation होगी इसकी, और इसकी क्या होगी, sp होगी। यहाँ पर परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर कितना होगा, लिखो जरा, परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर 50% होगा। यहाँ परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर 33.3% होगा, सॉरी 50% नहीं, गलत लिख रहा हूँ, 25%। और यहाँ कितना होगा 33, और यहाँ होगा 50% एस कैरेक्टर, है ना। देखो ऐसे एसपी है 50% एस कैरेक्टर, बॉन्ड एंगल कितना होगा 180, यहाँ बॉन्ड एंगल कितना होगा 120, यहाँ कितना होगा 109 डिग्री 28 मिनट। हम कह सकते हैं जैसे जैसे एस कैरेक्टर बढ़ रहा है तो बॉन्ड एंगल भी बढ़ रहा है। लिख लो, bond angle directly proportional to percentage of S character, bond angle directly proportional to percentage of S character, ठीक है। ये sp3, ये sp2 होगा और ये sp होगा। देखो sp में परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर कितना है बेटा, 50% है। sp2 में कितना होगा 33.3% और sp3 में कितना होगा 25% होगा। तो जैसे जैसे एस कैरेक्टर बढ़ेगा बॉन्ड एंगल भी बढ़ेगा, ठीक है, नोट कर लो। अच्छा ये भी ध्यान रख लेना बेटा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ एटम, क्वेश्चन का आंसर गलत था टेस्ट में। Electronegativity of atom directly proportional to percentage of S character, percentage of S character. जैसे ये है देखो C H three C triple bond C C H two C H double bond C H two. मान लीजिए ये कार्बन है पहला, ये कार्बन है दूसरा, ये कार्बन है तीसरा। पूछ लिया कि इसमें किस कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी, ठीक है। हाँ ऑप्शन गलत दे रखा था बेटा टेस्ट में। देखो ये sp3 hybridisation होगा पहला वाला, ये हाइब्रिडेशन होगी sp। Hybridisation कैसे निकालते हैं, number of sigma bond plus number of lone pair. यहाँ कार्बन से चारों के चारों सिग्मा बॉन्ड है, यहाँ पर ये एक सिग्मा एक सिग्मा, बाकी दो पाई है sp hybridisation. ये sp होगा, ये sp3 होगा, ये sp2 होगा और ये क्या होगा sp2। तो sp percentage of S character ज्यादा तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है, लिख लेना, electronegativity directly proportional to percentage of S character. Hmm, inversely proportional to P बोल सकते हो, directly proportional to S character. चलो देखो सेकंड पॉइंट, जब हाइब्रिडाइजेशन स्टेट सेम होती है तो सेकंड देखते हैं बेटा लोन पेयर।
Lone pair on central atom, lone pair on central atom, ठीक है। ध्यान रखना, जनरली जो बॉन्ड एंगल होता है inversely proportional to number of lone pair, लिखो साथ साथ। जब हाइब्रिडाइजेशन सेम होगी तो हम लोन पेयर देखेंगे, और बॉन्ड एंगल जो होता है inversely proportional to number of lone pair. तो जैसे एग्जांपल है C H four, N H three और एच टू ओ, इनकी हाइब्रिडाइजेशन बताओ और लोन पेयर देखो सेंट्रल एटम पर, हाइब्रिडाइजेशन देखो और लोन पेयर देखो। सी एच फोर में कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन S P three, N H three में कार्बन की नाइट्रोजन की एस पी थ्री, और यहाँ भी हाइब्रिडाइजेशन क्या एस पी थ्री है, सब में एस पी थ्री। यहाँ पर बॉन्ड जीरो लोन पेयर है ना, लोन पेयर कार्बन पे जीरो, यहाँ पे लोन पेयर एक, यहाँ पे लोन पेयर दो। देखो इसका एंगल होता है बेटा one zero nine degree twenty eight minute है ना। ये स्ट्रक्चर बनाते हैं इसका, बना के देखो, है ना, एक सौ नौ डिग्री। और कितने होते हैं टोटल? सिक्स होते हैं ये H C H angle one zero nine degree. N H three में जो एंगल होता है, है ना, इसकी पिरामिडल शेप होती है, पिरामिडल ऐसे, पिरामिडल ये है ना, और लोन पेयर भी S P three hybrid orbital में होगा, ऐसे पिरामिडल नॉन प्लेनर शेप, बिल्कुल सही है। एंगल लगभग एक वन जीरो सेवन डिग्री। और एच टू ओ इसका एंगल होता है एक सौ चार। लोन पेयर इसमें भी S P three hybrid orbital में होते हैं, एस पी थ्री हाइब्रिड, ये भी एस पी थ्री है, ये भी एस पी थ्री है और ये भी एस पी थ्री है। Lone pair S P three hybrid orbital में होते हैं, ठीक है। ये S P three hybrid orbital और एस ऑर्बिटल में बॉन्ड बन रहा होगा, एस पी थ्री हाइब्रिड ऑर्बिटल और इसके एस ऑर्बिटल में बॉन्ड बन रहा होगा, नाइट्रोजन का एस पी थ्री और इसका एस ऑर्बिटल में, और यहाँ लोन पेयर किसमें होगा, S P three hybrid orbital में, ध्यान रखना। तो बॉन्ड एंगल सबसे ज्यादा किसके अंदर है? सी एच फोर में, फिर किसमें है? एन एच थ्री में, फिर सब, फिर किसमें? एच टू ओ में। यहाँ पर lone pair, lone pair repulsion one zero four, ठीक है। एन एच थ्री का एंगल है बेटा one zero seven, N H three का वन जीरो सेवन। ऑर्डर क्या हो गया बॉन्ड एंगल का? ये ऑर्डर हो गया। एक एग्जाम्पल और करके दिखाओ, N H four plus N H three और एन एच टू माइनस, जल्दी, decreasing order of bond angle, same order, ठीक है, सेम ऑर्डर। ये एस पी थ्री, यहाँ भी एस पी थ्री और यहाँ भी एस पी थ्री, यहाँ zero lone pair, one lone pair, दो लोन पेयर, ठीक है, हो जाएगा।
चलो इसके बाद देखेंगे थर्ड पॉइंट पर। थर्ड, जब नंबर ऑफ लोन पेयर भी सेम हो जाए, हाइब्रिडाइजेशन भी सेम हो जाए, तब हम देखते हैं central atom, electronegativity of central atom. लिखो electronegativity of central atom, note करो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ सेंट्रल एटम। देखो एग्जैक्ट बॉन्ड एंगल सबके तुम्हें रटने नहीं, बॉन्ड एंगल का डिक्रीजिंग या इंक्रीजिंग ऑर्डर ही तुम्हें पूछा जाएगा। एग्जैक्ट बॉन्ड एंगल सारे कंपाउंड का आपको लर्न नहीं करना। हाँ क्या डाउट है? रिदम बिंदल पूछ रहा है डाउट है, क्या है बता, मैं देखता हूँ चैट में। इसी पूछिए हमें एंगल का कैसे पता चलेगा? बेटा एंगल का डिक्रीजिंग और इंक्रीजिंग ऑर्डर के मैं तरीके तुम्हें बता रहा हूँ। जनरली क्यों लिखा? हाँ जनरली इसलिए क्योंकि सारे में एप्लीकेबल नहीं होगा, कुछ एक्सेप्शन होंगे, मैं आपको बताऊँगा। चलो आगे देखो। हाँ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी लिख लो, bond angle directly proportional to electronegativity of central atom. अगर हाइब्रिडाइजेशन भी सेम है, लोन पेयर भी सेम है, तो बॉन्ड एंगल इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा सेंट्रल एटम की। ठीक है, bond angle directly proportional to electronegativity of central atom. इसमें भी तो क्लियर आता है क्यों भाई, समझ में तो आ ही रहा है तुम्हें। चलो लिख लिया, bond angle directly proportional to electronegativity of central atom. देखो जैसे ये है NH3, PH3, AsH3, SbH3 और BiH3। इसमें बॉन्ड एंगल का ऑर्डर बताओ, हाइब्रिडेशन बताओ, जल्दी बताओ बॉन्ड एंगल का ऑर्डर और hybridisation. Electronegativity of central atom के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। ठीक है, हाँ डाउन द ग्रुप डिक्रीज होगा बेटा, डाउन द ग्रुप डिक्रीज होगा, यही बॉन्ड एंगल का ऑर्डर होता है। देखो सब में हाइब्रिडाइजेशन सेम है, लोन पेयर भी सेम है, ये तो एक ही ग्रुप के है ना सारे, है ना, फिफ्टींथ ग्रुप के हैं ये, फिफ्टींथ ग्रुप के हाइड्राइड है। तो बॉन्ड एंगल का ऑर्डर क्या हो गया, इसमें सारे ऑर्डर लिख लो, बार बार आएँगे तो तुम्हें याद भी हो जाएँगे। P H three, A S H three, S B H three और बी आई एच थ्री, है ना, बी आई एच थ्री सुन लेना इसको, बी आई एच थ्री। ये बॉन्ड एंगल का ऑर्डर है बेटा इसमें। और थर्मल स्टेबिलिटी का ऑर्डर भी यही होता है, साथ साथ लिख लो थर्मल स्टेबिलिटी, यही सेम ऑर्डर है, है ना, N H three, P H three, A S H three, S B H three और B I H three, same order है थर्मल स्टेबिलिटी का भी, है ना। डाइपोल मोमेंट का ऑर्डर भी यही है, डाइपोल मोमेंट अभी नहीं लिखा रहा, जब पढ़ाऊँगा तब लिखाऊँगा, नोट करो। अब देखो केमिस्ट्री है तो एक्सेप्शन भी है। अब देखो एन एच थ्री का तो होता है बेटा लगभग 107 डिग्री बॉन्ड एंगल, है ना, एन एच थ्री का 107 और इसका, इनका लगभग 90, लगभग 90 डिग्री बॉन्ड एंगल। वैसे डिफरेंस होगा 93, 91.8, 91.734 इस तरह से, मतलब ऐसे होता है। तो लगभग 90 होता है इनका। नोट करो जरा एक बार मेरे साथ, अमोनिया के 107 लगभग 90 होता है। तो आंसर तो तुम्हारा सही आ जाएगा कि भाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो रही है तो बॉन्ड एंगल कम हो रही है, पर इसका ये सही रीजन नहीं होता। जनरली किताबों में लिखा होता है कि भाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो रही है तो बॉन्ड एंगल कम हो रहा है। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो रही है तो बॉन्ड एंगल में कम डिफरेंस आना चाहिए था। अमोनिया का 107 हो गया तो पी एच थ्री का चलो 104 हो जाता, फिर 100 हो जाता। लेकिन अमोनिया के बाद जैसी थर्ड पीरियड आया है, थर्ड फोर्थ, बॉन्ड एंगल लगभग क्या हो गया, 90 का हो गया, है ना। इसको एक्सप्लेन करने के लिए, इसको एक्सप्लेन करने के लिए एक रूल आया, ड्रैगो रूल। पहले समझो, है ना, लिखना बाद में, पहले समझो। देखो केमिस्ट्री में क्या है, पहले रिजल्ट आ गए, एक्सपेरिमेंट कर लिए, और उसको एक्सपेरिमेंट को सही प्रूव करने के लिए थ्योरी देते हैं बाद में। मालूम चल गया कि भाई एंगल लगभग 90 है, इसके बाद सोचा कि ऐसे हुआ होगा। तो इसको एक्सप्लेन करने के लिए कि भाई लगभग 90 क्यों होता है, तो एक ड्रैगो रूल आता है, Drago, D R A G O. उसने क्या कहा कि भाई थर्ड पीरियड के बाद एक्सटेंट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन कम हो जाती है, क्योंकि ऑर्बिटल में एनर्जी डिफरेंस बढ़ जाता है। ड्रैगो ने बोला कि अमोनिया तक तो सही है, नाइट्रोजन तो, तो सही है, नाइट्रोजन का फास्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी, बिस्मथ, ठीक है, तो इनके एटॉमिक ऑर्बिटल हाइब्रिडाइज नहीं होते हैं due to large difference in energy. लिख लेना या लिख, पूरा लिखवा देता हूँ मैं, चलो लिखो। Drago rule, statement of Drago rule, एक बार छाप लो, है ना, इसको सिर्फ इसको एक्सप्लेन करने के लिए कि भाई ये लगभग 90 क्यों है। अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होने से बॉन्ड एंगल कम हो रहा तो धीरे धीरे कम होना चाहिए था, एकदम से सबका 90 हो गया। तो ये एक्सप्लेन किया ड्रैगो ने, ड्रैगो, हाँ ग्रुप 16 में भी होता है बेटा ऐसा। ड्रैगो, पहले इसको एक्सप्लेन कर लें, ड्रैगोज रूल, है ना, लिखवाए, लिखो।
लिखो ड्रैगो रूल कब एप्लीकेबल होगा? जब एलिमेंट ड्रैगो रूल लिखो इफ सेंट्रल एटम, इफ सारे ग्रुप में नहीं बेटा, मैं बताता हूँ किस में, लिखो धीरे धीरे। If central atom belong to, if central atom belong to 15 और 16 ग्रुप, 15 और 16 group, if central atom belong to 15th और 16th group, है ना, जैसे 16 ग्रुप में ऑक्सीजन, सल्फर, सेलेनियम ये सारा हो गया। तो अगर सेंट्रल एटम 15 और 16 ग्रुप से होगा और उससे अटैच एटम, ये लिख लेना, एंड इट्स बिलो पीरियड, इससे बिलो पीरियड में भी हो सकता है ना, 15 16, ये तो ग्रुप है। या देखो यहाँ पर कह सकते हो कि नाइट्रोजन के बाद पीरियड ये हो गए, थर्ड फोर्थ फिफ्थ, ये पीरियड बोल सकते हो। तो if I central atom belong to 15 और 16 group and it is bonded to a substituent and, and it is bonded to a substituents, है ना, ये hydrogen bonded to a substituent having electronegativity less than 2.5, having electronegativity, having electronegativity less than 2.5, लिख लो जरा साथ साथ, लेस देन 2.5। अगर सेंट्रल एटम 15 या 16 ग्रुप से है और किससे बॉन्डेड है, सब्स्टिट्यूएंट जैसे हाइड्रोजन है जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.5 से कम हो, then lone pair present in s orbital does not participate in hybridization. Then lone pair present in, in s orbital doesn't participate in hybridization and all bond pair are formed by almost pure p orbital. लिख दूं, अगर सेंट्रल एटम 15 और 16 ग्रुप का है और वो किससे बॉन्डेड है, उस सब्स्टिट्यूएंट से जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.5 से कम है, then lone pair in lone pair of s orbital, समझा दूँगा, लिख लो पहले ना, lone pair of s orbital doesn't doesn't participate in hybridization, hybridization. तब लोन पेयर हाइब्रिडाइजेशन में जो एस ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन होता है, या कह सकते हैं जिसमें, लिख लो, या कह सकते हो कि जिस ऑर्बिटल में एस, जिस एस ऑर्बिटल में लोन पेयर है वो इंटरमिक्स नहीं होगा, हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी, कम होगी, ठीक है। And all bond pairs are formed by, and आगे लिखना, and all bond pairs formed by pure p orbital, है ना। तो लगभग एंगल क्या होगा, 90 डिग्री का। मैं ऐसे समझाता हूँ आपको, पहले से नोट करो, है ना, समझ में नहीं आया कोई बात नहीं, मैं समझाता हूँ। हाँ हाँ मुझे पता है समझ में नहीं आया, इसलिए मुझे समझाना पड़ेगा, क्यों टेंशन ले रहे हो। देखो जैसे फॉस्फोरस का, ये फॉस्फोरस है one S two, two S two, two P six, three S two, three P X one, three P Y one, three P Z one. अब अगर ये पूरे पार्टिसिपेट कर जाते हैं, देखो एस और ये पी मिक्स होंगे तो S P three, S P three चार हाइब्रिड ऑर्बिटल बन जाएँगे, ठीक है। और एक में लोन पेयर आ जाएगा, बाकी में एक एक इलेक्ट्रॉन आ जाएगा, ठीक है। फिर हाइड्रोजन का एस ऑर्बिटल पार्टिसिपेट कर लेगा, तो जैसे नाइट्रोजन का ये मान लेते हैं हम, ये नाइट्रोजन का है, ये समझो जरा नाइट्रोजन है, ठीक है। तो ये sp3 hybrid orbital है, एक इलेक्ट्रॉन इसमें, हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन, ये जो बॉन्ड बन रहा है sp3 और एस में, ये बॉन्ड बन रहा है sp3 और एस में, ये बॉन्ड बन रहा है sp3 और एस में, और यहाँ पर sp3 में क्या होगा, एक लोन पेयर होगा। तो एंगल लगभग कितना हो गया, 107 डिग्री। लेकिन ड्रैगो ने क्या कहा कि भैया फास्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी, बिस्मथ, इसमें हाइब्रिडाइजेशन होती नहीं है, ठीक है, इसमें हाइब्रिडाइजेशन होती नहीं है। क्या बोला ड्रैगो ने कि जब भी 15 16 ग्रुप के सब्स्टिट्यूएंट हाइड्रोजन या उससे कम इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से जुड़े होंगे तो इंटरमिक्सिंग नहीं होती, लोन पेयर जो है वो पार्टिसिपेट नहीं करता। अब ये पी है, ये लोन पेयर है, ठीक है, ये थ्री एस ऑर्बिटल में होगा और ये थ्री पी एक्स होगा, ये थ्री पी वाई होगा, ये थ्री पी जेड होगा, ठीक है। फिर बाद में हाइड्रोजन ऐसे ही पार्टिसिपेट कर जाएगा प्योर पी ऑर्बिटल के साथ, और एंगल क्या होगा, लगभग 90 डिग्री होगा। ये ड्रैगो का रूल है।
कि 3s और 3p इनमें एनर्जी डिफरेंस बढ़ जाता है तो इंटरमिक्सिंग नहीं होते, लोन पेयर पार्टिसिपेट नहीं करता हाइब्रिडाइजेशन में, तो एंगल क्या होता है, प्योर पी ऑर्बिटल के बीच में एंगल होता है, एंगल प्योर पी ऑर्बिटल, ठीक है। अब सुनो दोबारा से, इसको एक्सप्लेन करने के लिए, किसको एक्सप्लेन करने के लिए पहले देख लिया कि भाई बॉन्ड एंगल लगभग 90 डिग्री आ रहा है। इसको एक्सप्लेन करने के लिए ड्रैगो ने क्या कहा कि भाई इसमें हाइब्रिडाइजेशन नहीं हो रही, इसमें जो पीएच बॉन्ड बन रहा है ये प्योर पी ऑर्बिटल में बन रहा है, और प्योर पी ऑर्बिटल में एंगल कितना होता है भाई, 90 का होता है। देखो ये पी एक्स है, पी वाई, पी जेड, तो पी एक्स ये हो गया, ये पी वाई हो गया, है ना, पी जेड ऐसे परपेंडिकुलर आ गया, मैं ऐसे बना देता हूं, ठीक है। तो अब जो इसमें एंगल होगा जब हाइब्रिडाइजेशन नहीं हो रही है तो पी से हाइड्रोजन का एस ऑर्बिटल ओवरलैप करेगा, दूसरे पी से हाइड्रोजन का एस ऑर्बिटल ओवरलैप करेगा, तो एंगल क्या होगा लगभग 90। तो इसको एक्सप्लेन करने के लिए ड्रैगो ने रूल दिया, भाई ऐसा होता है। हाँ, ये हाइब्रिडाइजेशन की लिमिटेशन है, बिल्कुल सही बात है, it is a limitation of hybridization. Hybridization इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाया, बिल्कुल दक्ष यू आर राइट। इसका रीजन क्या है, एंगल क्या है, between pure P orbital, pure P orbital मतलब ड्रैगो के अकॉर्डिंग इनमें हाइब्रिडाइजेशन नहीं हो रही है, इसलिए एंगल लगभग 90 डिग्री का है। NH3 का 107 क्यों है भाई, इसमें हाइब्रिडाइजेशन हो रही है। हम कह सकते हैं, सुनो लिख लेना इसको, यहां पर पूछ लिया कि भैया ड्रैगो के अकॉर्डिंग जो इसका तो लगभग 90 डिग्री एंगल है, लगभग 90 डिग्री है। पूछ लिया कि लोन पेयर कहाँ होगा, तो यहां तो होगा भैया sp3 hybrid orbital में, और यहां पर sp3 में नहीं होगा, किसमें है, 3s में होगा, PH3 में। लिख लो ड्रैगो के अकॉर्डिंग, लिख लिया, बनाओ फिगर बनाओ। अमोनिया में लिखो कि अमोनिया में जो इलेक्ट्रॉन होगा वो किसमें होगा, sp3 में। इसको बोलते हैं stereo chemically active orbital, stereo chemically active orbital. अब ये नहीं बताऊंगा ये क्या होता है, फिलहाल लिखो इसको, स्टीरियो केमिस्ट्री मालूम चलेगा तब पता चलेगा। Stereo chemically active orbital sp3 hybrid orbital में लोन पेयर है। यहां पर क्या है, ड्रैगो के अकॉर्डिंग लोन पेयर किसमें, 3s में। ये जो बॉन्ड है किसके अंदर है, प्योर पी ऑर्बिटल के बीच में, और प्योर पी ऑर्बिटल के बीच में एंगल कितना होता है बेटा, 90 होता है पी एक्स और पी वाई के। लेकिन अमोनिया में क्या हो गया, S P x P Y P Z mix हो गए, इंटरमिक्स होके हाइब्रिड ऑर्बिटल बने, उनमें एंगल कितना है, 107।
अरे याद हो गया होगा, क्वेश्चन आए गलत थोड़ा होगा। इसका रीजन पूछ लिया कि भाई लगभग 90 का क्यों है, तो क्या बोलोगे? एंगल क्या है? प्योर पी ऑर्बिटल के अकॉर्डिंग है। ड्रैगो ने कहा कि अकॉर्डिंग टू ड्रैगो इनमें हाइब्रिडाइजेशन नहीं होती है, इसलिए एंगल क्या है? लगभग 90। इसमें हाइब्रिडाइजेशन होती है इसलिए 107 है। ठीक है, समझ में आया ना आया? इतना समय तो लगा दिया, लर्न तो हो गया, क्वेश्चन गलत नहीं होने का। रीजन भी यही लिखोगे। ठीक है, यही सेम होता है बेटा किसके अंदर? 16 ग्रुप में लिखो, यही सेम होगा 16 ग्रुप में। H two O, H two S लिखो साथ साथ, H two S E, H two T, इसका तो 104 डिग्री, बाकी सबका लगभग 90। वैसे डिग्रीज तो होता है, बहुत कम डिफरेंस होता है, लगभग 90। एच टू ओ का 104 डिग्री, बाकी सबका लगभग 90। वैसे डिफरेंस होता है थोड़ा थोड़ा, थोड़ा थोड़ा डिफरेंस होता है। इसमें भी यही बोलोगे, इसमें भी अकॉर्डिंग टू ड्रैगो एंगल क्या होगा? प्योर पी ऑर्बिटल में होगा, angle between pure p orbital, pure p orbital, इसलिए लगभग 90 का। ठीक है, चलो नोट कर लो, कर लो। इसमें भी क्या लगेगा? Drago, according to Drago angle क्या है? एंगल प्योर पी ऑर्बिटल में है इसके अंदर भी, इसलिए लगभग 90 का एंगल, लगभग 90, सॉरी सल्फर है ना, लगभग 90 का एंगल। चलो याद हो गया। इन दोनों ग्रुप में ध्यान रखना। अगर लीस्ट बॉन्ड एंगल पूछता है तो किसका बोलोगे? बी आई एच थ्री का। इसमें लीस्ट एंगल पूछता है तो एच टू टी का लीस्ट एंगल। कौन सा नाम? स्टीरियो केमिकली एक्टिव। दो लिखो, दोबारा लिख देता हूं। ये, ये लोन पेयर, हम बोलेंगे कि नाइट्रोजन में sp3 hybrid orbital है, इसको बोलते हैं stereochemically active orbital, stereochemically active. और पीएच थ्री वाले को बोलते हैं, पीएच थ्री में क्या है? थ्री एस ऑर्बिटल में, ड्रैगो के अकॉर्डिंग इसमें हाइब्रिडाइजेशन नहीं मानते हम, तो stereochemically inactive, stereochemically inactive है ना। एंगल भी 90 का दिखा दो लगभग, ये वैसे ऐसे दिखा दो, है ना, इन द प्लेन ऐसे लगभग 90 डिग्री। ये थ्री एस ऑर्बिटल में बोलोगे स्टीरियोकेमिकली इनएक्टिव। अब ये बताओ, देखो अब जैसे ये H2 है और ये OF है, ये एंगल अल्फा है और ये एंगल बीटा है, अल्फा और बीटा कौन सा ज्यादा होगा? या चलो मैं, ये 104 डिग्री है और ये 103 डिग्री है, इसका रीजन सोचो। बस यहाँ पर H की जगह हमने क्या लगा दिया, यहाँ F लगा दिया। हाइब्रिडाइजेशन इसकी भी sp3 है, इसकी भी sp3 है, है ना। ये 104 डिग्री है और ये वाला 103 डिग्री है। देखो एक चीज ध्यान रखना बेटा, सुनो, ये लोन पेयर समझने के लिए कुछ चीजें हैं। लोन पेयर यहाँ भी लोन पेयर और ये भी लोन पेयर। देखो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एटम, एटम क्या करता है लिखना, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एटम, ये फ्लोरीन है, इलेक्ट्रो, काफी सारे क्वेश्चन तुम्हारे बड़े जल्दी होंगे। इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम क्या करेगा, अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींचेगा और कहाँ रहना चाहेगा, जहाँ पर उस बॉन्ड में जहाँ पर पी कैरेक्टर ज्यादा होता है। इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम कहाँ रहना चाहेगा, जहाँ पर पी कैरेक्टर ज्यादा होता है। तो ये तो पी कैरेक्टर को बढ़ा देता है, यहाँ पर इस बॉन्ड में क्या होगा, पी मोर होगा। और लोन पेयर कहाँ रहना चाहता है, जहाँ पर एस मोर होता है। अभी समझ में नहीं आएगा, लिखो फिलहाल एस मोर। हाइब्रिडेशन sp3 है, पर यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम जिस बॉन्ड पर आएगा उसका पी कैरेक्टर इंक्रीज होगा। जब इसका पी कैरेक्टर इंक्रीज होगा तो दूसरे हाइब्रिड ऑर्बिटल का जिसमें लोन पेयर है, है या जिसमें कम इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, उसका पी कैरेक्टर कम होगा तो उसका एस कैरेक्टर बढ़ेगा, उसका एस कैरेक्टर बढ़ेगा। लिख पहले इसको रूल को, ये रूल क्वेश्चन करने के लिए है, सारे क्वेश्चन होते जाएँगे, ऐसा क्यों है मुझे नहीं पता। रूल को लिखो पहले, लिख लिया। इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम जिस बॉन्ड में होगा उसके पी कैरेक्टर को बढ़ाएगा, एस कैरेक्टर को कम होगा, कम करेगा, है ना। इसके बाद यहाँ पर जो देखो ये इस ये हाइब्रिड ऑर्बिटल है sp3 जिसमें बॉन्ड है, और दूसरा हाइब्रिड ऑर्बिटल है जिसमें लोन पेयर है। तो जिसमें लोन पेयर है उसका एस कैरेक्टर जा रहा हो, ज्यादा होगा। अब खुद सुनो, पी कैरेक्टर बढ़ेगा इनका तो बॉन्ड एंगल क्या होगा, कम होगा या ज्यादा होगा?
बोलो। पी कैरेक्टर बढ़ेगा तो कम होगा और एस कैरेक्टर बढ़ेगा तो क्या होगा? ज्यादा होगा, है ना। सबसे पहले लिखा था एस कैरेक्टर बढ़ेगा तो ज्यादा होगा। देखो एस कैरेक्टर में क्या होता है भैया, एस कैरेक्टर में एस कैरेक्टर ज्यादा है तो मतलब ज्यादा गोल है ये, है ना, और पी ज्यादा है तो लंबा ज्यादा है। अब ज्यादा गोल है तो ज्यादा स्पेस लेगा, तो बॉन्ड एंगल भी क्या होगा, ज्यादा होगा, ज्यादा एस कैरेक्टर होता है तो। पी कैरेक्टर जितना बढ़ेगा तो बॉन्ड एंगल उतना कम होगा। तो तुम लिख लेना, इसको नोट करो कि जिस बॉन्ड पर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम लगा होगा तो उस बॉन्ड का पी कैरेक्टर बढ़ेगा, ठीक है, उसका पी कैरेक्टर बढ़ेगा। देखो ऐसे समझो, ये है सी एच एफ एफ और ये एच, इसको बोल दिया मैंने अल्फा, इसको बोल दिया मैंने बीटा और इसको बोल दिया गामा। अब समझना, इसका बॉन्ड एंगल हमें बताना है। मैं लिखवाऊँगा, नोट लिखवाऊँगा तुम्हें, पहले दो तीन एग्जाम्पल कर लो। देखो इसमें जैसे ये अब एच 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 ये सारे हाइड्रोजन है, तो हम बोलेंगे कि सारे हाइब्रिड ऑर्बिटल इक्विवेलेंट होंगे, इक्विवेलेंट हाइब्रिड ऑर्बिटल। अगर सेंट्रल एटम से सारे एटम सेम अटैच हैं, जैसे सी एच फोर, भाई ये भी sp3 hybrid orbital के बीच में बन रहा होगा, ये भी sp3, ये भी sp3, ये भी sp3, तो हम क्या बोलेंगे, इक्विवेलेंट हाइब्रिड बोलेंगे कि इस कंपाउंड में, इस मॉलिक्यूल में सारे हाइब्रिड ऑर्बिटल इक्विवेलेंट हैं, है ना। इक्विवेलेंट कब होंगे, जब सेम एटम अटैच होंगे। लिखा करो सारा, सेम एटम अटैच होंगे तो इक्विवेलेंट होंगे। अब यहाँ पर देखो दो में तो फ्लोरीन अटैच है, दो में क्या है, हाइड्रोजन है, तो इसमें non equivalent hybrid orbital use है। क्यों? क्योंकि एटम्स क्या हैं, डिफरेंट हैं, एटम्स आर डिफरेंट जो अटैच हैं, है ना। सुनो फिर से एक बार, देखो सी एच फोर में बेटा हाइब्रिड ऑर्बिटल इक्विवेलेंट है। देखो सारे ये जो सी एच बॉन्ड होगा sp3 hybrid orbital, S और पी करेक्टर सेम आएगा, 25 75 25 75 25 75 25 75 75 पी करेक्टर, तो इक्विवेलेंट हाइब्रिड ऑर्बिटल होंगे क्योंकि सारे एटम सेम अटैच हैं। अगर एटम डिफरेंट अटैच हो गए तो होगी तो sp3 सब में, सब में sp3, सब में sp3, पर इक्विवेलेंट नहीं होंगे, इक्विवेलेंट नहीं होंगे। तो मैंने क्या बताया था कि इस बॉन्ड में कौन सा कैरेक्टर ज्यादा होगा बताओ थोड़ा सा।
एफ लगा हुआ है ना इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, इसमें कौन सा कैरेक्टर ज्यादा होगा? पी। इसमें कौन सा ज्यादा होगा? पी। यहाँ कौन सा ज्यादा होगा? एस कैरेक्टर ज्यादा होगा। यहाँ लिख दूं मैं, यहाँ पर एस मोर पी लेस, यहाँ पे क्या लिखूं? पी मोर एस लेस, लिख सकते हो? बोलो यस। अब मुझे बताओ अल्फा ज्यादा होगा, बीटा ज्यादा होगा या गामा ज्यादा होगा? सबसे ज्यादा, बिल्कुल सही है, सब बताते गामा, गामा के बाद फिर होगा बीटा और सबसे कम होगा अल्फा, क्योंकि बेटा इन दोनों में ही क्या है, पी कैरेक्टर ज्यादा है। पी कैरेक्टर ज्यादा होगा तो बॉन्ड एंगल क्या होता है, कम होता है। इसमें क्या होगा, दोनों में एस कैरेक्टर ज्यादा, सी एच बॉन्ड कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है, यहाँ पी ज्यादा और ये एस है, एस और पी, तो एल सबसे ज्यादा गामा, गामा के बाद बीटा, बीटा के बाद अल्फा। जिन बॉन्ड के में पी कैरेक्टर ज्यादा उनका बॉन्ड एंगल कम होगा। तो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम क्या करेगा, अपने बॉन्ड के पी कैरेक्टर को बढ़ाएगा। बोलो।